नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बड़ी वैकेंसी के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई भी डिटेल्स है वो मिस ना हो। और वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को subscribe करें। तो चलिए दोस्तों, ये देख सकते हैं अपनी वैकेंसी कहाँ की है। तो अगर हम बात करते हैं तो ये वैकेंसी Paschim Bardhaman और ये वेस्ट बंगाल के अंदर होने वाली है। इसमें अगर बात करें तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है। कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी और कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर पेमेंट है वो भी काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। आगे बात करें तो पोस्टों की, तो सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर की पोस्टें हैं और टोटल तीस पोस्टें हैं। साठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिलेगा। एज है वो एक एक दो हज़ार तेईस को सड़सठ साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो एम बी बी एस डिग्री होनी चाहिए और एक साल की कंपलसरी जो आपकी इंटर्नशिप है वो की हुई होनी चाहिए। साथ में वेस्ट बंगाल मेडिकल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उसके बाद पोस्टों की बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं पोस्टें हैं Staff Nurse की। Staff Nurse की बात करें तो टोटल तीस पोस्टें हैं। और पहले सौ पोस्टिंग की बात करें तो असनोल एमसी जो दुर्गापुर है एमसी, यहाँ पर आपका सिलेक्शन पोस्टिंग होने वाली है। पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिल जाएगी और एज है वो मिनिमम इक्कीस साल और मैक्सिमम चालीस साल तक है तो अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन है वो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के अनुसार S C S T O B C candidates को मिल जाएगा। अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो कैंडिडेट्स ने जीएनएम कर रखा है और कोई भी इंडियन नर्सिंग काउंसिल या वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल के द्वारा रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के द्वारा और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन है तो अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट का एप्लीकेशन साथ में आपको दिया हुआ मिल जाएगा, आप वहां से सर्टिफिकेट या अपने करवा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। उसके बाद पोस्टों की बात करें तो कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट की पोस्टें टोटल तीस पोस्टें हैं और पहले सो पोस्टिंग सेम रहने वाली है। एजुकेशन क्राइटेरिया की बात करें तो ANM पास की हुई है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल के अंदर। इसके अतिरिक्त यदि आपने जीएनएम कर रखा है और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एज है वो इक्कीस मिनिमम होनी चाहिए और मैक्सिमम चालीस साल होनी चाहिए। पर मंथ जो पेमेंट है वो आपको तेरह हज़ार रुपये मिलने वाला है। जनरल इंस्ट्रक्शंस या कंडीशंस आप यहाँ से इसकी PDF डाउनलोड करके देख सकते हैं। एप्लीकेशन है वो आपको इसकी ऑफिशियल साइट, ये इसकी ऑफिशियल साइट है, इस ऑफिशियल साइट पे आपको डालना पड़ेगा और ये आप अप्लाई कर सकते हैं चार मई दो हज़ार तेईस से लेकर अठारह मई दो हज़ार तेईस तक, यानी चार मई से लेकर अठारह मई दो हज़ार तेईस तक इसकी ये जो ऑफिशियल साइट्स की लिंक दे रखी है, इन लिंक पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं।
फीस की बात करें तो फीस आपको किसी भी यूपीआई आईडी के द्वारा जमा करवानी पड़ेगी और जो कैंडिडेट्स हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए उनके लिए सौ रुपये फीस रहेगी, S C S T O B C candidates के लिए पचास रुपये फीस रहेगी। और ये फीस है वो यूपीआई एप्लीकेशन या आईडी के द्वारा आपको जमा करवानी है और ये यूपीआई आईडी रहेगी। इस यूपीआई आईडी पर आपको फीस जमा करवानी है। जैसे ही आप फीस जमा करवाते हो तो उसका आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है। जो फीस जमा हो जाती है, सक्सेसफुल पेमेंट हो जाती है, तो उसको एक प्रिंट आउट आपको लेना है। और ये प्रिंट आउट जब आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे ना उस समय चाहिए होगा, तो ये गलती मत करना, ये ज़रूर प्रिंट आउट इसका ले लेना। इसके अतिरिक्त एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो नॉर्म्स बना हुआ है उसके अनुसार। और आपको इसकी ऑफिशियल साइट, इस ऑफिशियल साइट पे विजिट करना है और यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। और कोई भी जो नई जानकारी है वो इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिलने वाली है। तो जो अप्लीकेंट्स हैं वो रेगुलर इस साइट का विजिट करते रहिए। आप हमें भी कमेंट कर सकते हैं या इसकी ऑफिशियल साइट से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, यहाँ पर नब्बे के लगभग पोस्टें हैं, तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। पेमेंट भी काफ़ी बढ़िया रहने वाली है, एज क्राइटेरिया भी यहाँ पर ज़्यादा नहीं है और ज़्यादा यहाँ पर एक्सपीरियंस भी नहीं मांगा गया है, तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। कोई भी अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतने इतनी ही बात करेंगे। मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई भर्ती के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।